Hello friends, welcome back to your channel Accounts Guru Term 1 के exam आपके बहुत अच्छे गए कुछ papers अगर खराब हुए भी है तो don't worry, moderation में cover हो जाएगा चिंता कीजिए अब जो आने वाले महीने हैं हमारे Jan और February Let me tell you, आपको लग रहा होगा वो 60 days काफी है, sufficient है लग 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 अगर Accountants से, Business Studies, Economics, Maths की बात करें या 500 subject की बात करें roughly 30 chapters बनते हैं सभी subjects को मिला के तो क्या ये 60 days काफी हैं because term 2 के अंदर आपके जो project work होगा, वो होगा actual यानि आपकी file, external examiner चेक करने आएगा और हो सकता है practical paper जो 6 mark का अभी बचा है के और 15 दिन फेब के और December के तो आप जानते ही है मस्ती में टाइम बीत रहा है, अभी आप रिलाक्स है तो मेरे लिए माने, तो सिरफ 50 days बचे हैं, उन सभी पांचो subjects के लग बग 30 chapters करने के लिए और Accountants से के बात करें, तो term 2 में हैं ये हैं 6 chapters जो आज discuss करूँगा, लेकिन term 1 के comparison में का term 2 को देखें तो ऐसी क्या-क्या चीज़े हैं जो आपको बदलनी है, because last 6 months जो हमने पढ़ा, उसका examination हमारा हुआ, MCQ बेस पे यानि आपको एक role दिया गया था उस role के थुरू आपने बहुत अच्छा perform किया, but अब आपको role मिल रहा है अलग, यानि अगर movie की भाषा में बात करूँ, तो अभी तक आप अजे देवगन, angry young man की तरह काम कर रहे थे, या Amitabh Bachan की बात करूँ तो angry young man, but अचानक से आपका role change कर दिया गया, और अजे देवगन को यानि अब जो बात रहेगी term 2 के अंदर वो planning आपको करनी है, आज बहुत ही amazing धंग से, because I hope थकावाट उदर चुकी है, और आप आप term 2 के लिए सुनने के लिए तयार है तो यहाँ पर how to complete the term 2 slabors in next 50 days, यह रहेगा हमारे लिए बहुत ही challenging work उसके लिए सबसे पहले बात करना चाहूंगा यहाँ आपको ध्यान रखना है, कि अब जो हमारा fight है, वो है 120 minutes से, yes, अभी जो term 1 के exam दिये वो दिये आपने 90 minutes में 90 minutes के अंदर हमें लगभग-लगभग 40 questions MCQ करने थे, accountancy को जो की pattern change के हिसाब से था, बट अब इसके अंदर हो सकता है, लगभग 11 से लेके 15 questions subjective paper बनके आजाए, जिसमें कि बड़े questions भी होंगे, यानि 8 marker 6 marker, 4 marker even 3 marker भी आप expect कर सकते हैं जैसे कि NPO में होता है तो यहाँ पर उस 2 घंटे के अंदर आपको theory, plus subjective pattern को कैसे handle करना है, ये 60 days बहुत seriously आपने सुनना है अगर आपको ये 2 hours की practice और papers करने के बाद, जो confidence आएगा, वो तब होगा जब कम से कम 8 से 10 paper आप कर लेंगे, और वो mark papers में आपको करवाँगा, यहीं इसी channel accounts group है, उसके बाद बात आती है subjective यानि अभी तक आप MCQ में क्या कर रहे थे, concept based question, यानि कुछ ऐसे-ऐसे concept आपने पड़े, shares chapter के अंदर जहां हम आपको बोलते थे, capitals are given था, find the reissue price, या बात करें, अगर हम sacrificing ratio की वो given होता था, reverse gate डालके आपको old ratio, new ratio पूछते थे, या फिर जो premium of goodwill है, वहाँ mention करते थे sacrificing ratio, पूछते थे, इसके base पे आप new ratio निकालो, बात करें, बाकी chapters की fundamental की या admission of a partner की, वहाँ revill, profit और loss देते थे और एक missing figure निकालनी थी, किसी asset की increase या decrease value, या फिर उनकी revise value, यानि अभी तक आपने question सिरफ rough solve किये, और सीधा answer tick किया, बट यहाँ पर आपको अब number of marks के हिसाब से कितने minutes में वो question होना है वो आपको तेह करना है, यानि example rough idea हम कहते है, one mark का question 2 minute में होना चीए, तो क्या आप इतनी subjective practice कर लेंगे, आने वाले बचे में सिरफ 60 days में वो एक fight रहेगी, तो उसमें जितनी जलदी हो mold होना बहुत जरूरी है उसके बाद आती है presentation, यानि हमारे जो board के अंदर, subjective paper में हम accountancy में, presentation के number भी काटते है, सबसे बड़ी आ example है journal entries, पहली sheet पे जो हम board के paper चेक करते हैं, लिखा होता है, 25% marks हम आपके काटेंगे, for not drawing the proper formats of journal ledger, for not writing the narrations, यानि अभी आपने पिछले साल, April में पढ़ना start किया और December 9 महीने में, अभी आपने journal नहीं बनाया, आपने narration नहीं लिखी, आपने ledgers नहीं बनाए, और इस दो महीने में वो सब कुछ करना है, जो अभी तक नहीं किया, तो मेरे प्यारे बच्चों, online classes की वज़े से, नहीं हम teacher आपको gauch कर पाए, देख पाए कि आपका journal सही बन रहा है, आपका ledger सही बन रहा है, तो ये एक fight रहेगी subjective exam में, अगर होते हैं तो, because government नहीं कहा रखा था कि दोनों options available है, अगर COVID कोई नया coronavirus आता है, और हमें लगता है कि नहीं paper subjective नहीं हो पाएंगे, तो वो MCQ form में हो सकता है, but अभी की stage में हम लेके चलें कि हमें तेयारी subjective के हिसाब से करनी है, आगे कुछ भी हो, then presentation के बाद आती है fight theory की, because अभी जो हमने term 1 में exam दिये हैं, वहाँ पर अगर हम बात करें, objectives of analysis of financial statement, चार दिये कौन सा objective नहीं है, advantage दिये चार पूछा इन में से कौन नहीं है, limitation दिये चार में से कौन नहीं है, यानि आपको पहले से given था, याद कुछ नहीं करना था, but अब आपको dissolution के अंदर section 48 की बात करने तो याद करना पड़ेगा, debentures की बात करने तो collateral security याद करना पड़ेगा, cash flow की बात करने तो 8 से 10 बहुत important question है, जो आने ही आने वो theory आपको याद करनी पड़ेगी, यानि यहाँ पर आपकी fight आने वाली है, तो theory भी बहुत बड़ा important role play करेगी term 2 के अंदर और last है time management, यानि यह तो biggest fight रहेगी, अभी आपको लगा था, अभी जो MCQ पेपर हुआ है, इसमें भी बच्चों को लेंदी लगा paper, can you believe 55 question में से originally आपको पहले 45 करने थे as per the pattern given by the CBSC but एगदम से shocking लगा, जब same day हमें 48 में से 40 करने थे सोचिए, अगर 45 करने होते तो पहले ही paper लेंदी लगा, और paper और लेंदी लगता आपसे होता भी नहीं, इसका मतब जब आपसे OTQ के अंदर question में time आपको लगा paper लेंदी था, सोचिए subjective paper में तो कितना रहेगा, जबकि पूरे साल practice ही नहीं करी, because जब normal years में पूरे साल practice करके जाते थे, तीन घंटे का paper होता था, 80 marks का, तब भी paper बच्चों को लेंदी लेंदी लगता था, और अब तो आपने पूरे साल format बनाये ही नहीं, पहली बार आप पूरा format बनायेंगे, पहली बाद जनल लेजर बनायेंगे, तो definitely आपको time management बहुत दिक्कत आने वाली है, तो इन सब को लेते हैं, आपने अभी से पढ़ना शूरू कर देना है, और जल्दी से paper pencil से लीजे, कैसे कैसे आप अपने त्यारी कराएंग करेंगे, तो सबसे पहले six chapters हैं आपके स्कोर्स के अंदर, यानि term two के अंदर, उन छे chapters के बारे में discuss करते हैं, और कैसे कैसे आपने पढ़ना शूरू करना है, वो भी हम decide कर लेते हैं, सबसे पहले, मैं बात करूँ तो सबसे पहले chapter, अगर आप में से advice लें, कि सर मैं कौन सा chapter पहले पढ़ूं term two में, तो मैं कहना चाहूंगा, कमनी अकाउंट से ऐसा chapter होता है, जो हमेशा tough लगता है, तो आपने ताजा ताजा शेर्स पढ़ा है, यानि शेर्स की eight entries आपको आती है, application की दो, अलॉट्मेंट की दो, इसी तरह से lump sum, इसी तरह से आपको पूरा शेर्स चेप्टर का concept क्लियर है, same pattern पे debentures है, because shares के अंदर vendors वाले question किये है, कब goodwill debit होगा, कब capital of credit होगा, वो भी सारी चीजे यहाँ पर common है, यानि यहाँ पर debentures का 60% chapter same है, like issue of shares, तो अगर आप चाहते हैं, tough chapter पहले से ही clear करना, वो art entry, यानि installment method, lump sum की entry, power premium, और हाँ, discount इसमें extra का जो वहाँ नहीं था, तो इसको पहले कर लिजे, यानि आपको debentures लगबग लगबग 6 माग का chapter होगा, 6 से 8 माग का, तो यहाँ पर आपको मज़ा आने वाला है, कि यह मेरा chapter पहले से हो गया, and you will feel very very confident, क्योंकि यह chapter tough है, और अभी आप थोड़ा relax है, relax moment में आप यह chapter कर सकते हैं, तो यह है आपके chapters 6, अगर आप मुसे बूचे कि debentures chapters है, sir, यह कितने दिन में हो जाएगा, तो it will take around 7 days, yes, 7 days में अच्छे से practice, assessment भी आप कर लेंगे, यानि मुझे सिर्फ एक घंटा आपको daily देना है, और मैं आपको यह 7 hours के अंदर यह chapter पूरा अच्छे से करवाँगा, यानि यह debentures chapter करने के बाद आप confident feel करेंगे, और board exam के अंदर same question अराम से आप कर पाएंगे, comparative की बाद करूँ, यानि इसके बाद आप comparative कीजिए, आपको अगले चार दिन सिर्फ comparative पढ़ना है, comparative में चार चीज़े आती है, comparative, common size, और दो comparative, और दो common size, वो चारो के चारो चीज़े के लिए 4 hours में आप समझ भी लेंगे, practice भी कर लेंगे, और चेप्टर खतम हो गया, और हो सकता है, चार माँ का equation same to same, आपको board exam में आ जाए, उसके बाद बाद आती है, सबसे मुश्किल चेप्टर अगरा, जब भी मैं वरक्शॉप में जाता हूँ, तो मेरे से पहली चीज़े पूछी आती है, कि सर, cash flow statement हमें नहीं आता, because इसके अंदर पूरा format याद करना पड़ता है, इसके लिए कम से कम 12 days आपको देने है, और देने है minimum 12 घंटे, यानि ये वो है, जो minimum requirement है, इस chapter की, one month लगता है, मैं almost almost पूरा chapter कराने में, यानि 12 classes के अंदर, तो ये आपकोल मिलाके देखेंगे, 12 plus 7, 19 and 4, 23 hours में, मेरे ये chapters खतम होते हैं, यानि मेरा, जो company accounts है, उसका बचा हुआ chapter, और जो analysis के दो chapter बचे थे वो, तो ये हो गया 23 marks का, यहाँ पर, यानि 23 days के अंदर, 12, 4, 16 and 7, यानि 23 hours में, ये 23 hours में, आपका ये portion खतम हो जाता है, और फिर चली देखते हैं, retirement and death of a partner, ये कहना चाहूँगा, थोड़ा सा later stage पे, because अभी initial, इस 23 days में, अगर आप ये tough chapters, clear कर लेते हैं, तो अब आपके बचेंगे, वो chapter easy easy, जो आपको admission आप पहले कर चुके है, because, यहाँ पर new ratio, gaining ratio, revaluation account, partners capital account, आप बहुत असानी से कर लेंगे, और इसके लिए मैं सिरफ और सिरफ इन दोने chapters के लिए, 8 days दोंगा, यानि 8 hours, yes, 8 hours में ये पूरे के पूरे chapter, because death में कुछ भी नहीं है, सिरफ एक छोटा सा profit निकालना है, disease partner का, दिन बात करते हैं, dissolution of partnership firm की, ये बहुत ही एक तरह से समझने का, और attafication का chapter है, आपको entries बस समझ के याद करनी है, 8 days यानि मुझे चाहिए हैं, आपके इसमें सिरफ 8 hours, fine, और last जो, last but not the least, आप पूछेंगे, सरी, 11 days यानि 11 hours, 11 घंटे के अंदर भी chapter में, mastery कर सकते हैं, क्योंकि आप 11 में final accounts कर चुके हैं, वहां का last chapter, और यहां का last, अगर आप देखेंगे, बिल्कुल similar है, adjustment दो जगे आएंगी, और ये भी chapter जो है, बहुत important है, 10 marks का है, तो कुल मिलाकि अगर आप देखें, तो यहां मुझे आपको 50 days में, अगला target है, 50 hours में, ये सारे chapters कराने का, और जो कि मैं आने वाले sessions में, आपके साथ करवाऊंगा, तो क्या आप चाहते हैं, इस बहुत ही systematic तरीके से त्यारी करना, चाहते हैं तो do like, subscribe, comment box में लिखें कि, yes sir, we are ready for these six chapters, इसी तरह से business studies में six chapters, आपके पास है staffing, directing, controlling है, financial market, financial management है, और आपका CPA, इसी तरह से economics के अंदर, तो सभी तीनो subjects का लेके आ रहे हैं, हमारे channel accounts group पे, एक पूरा-पूरा comprehensive plan, तो बनिय रहेगेगा हमारे साथ, और description box में दो gift आपके लिए हैं, पहला, अगर आप देना चाहते हैं, हर Sunday हमारा free mock test, तो उसके लिए आपको हमारा accounts group app download करना पड़ेगा, और telegram channel है, accounts group होँआ पे latest update about my webinars, और live sessions ये दोनों आपको मिल जाएंगे, तो ये smart planning थी, किस तरह से हम 50 hours में खतम करने वाले हैं, आने वाले time में, पूरा term 2 का accountancy का syllabus, same with the business studies, same with the economics, तो मेरे प्यारे बच्चों, I hope तेयारी अच्छी है, थकावाट उतर चुकी है, तो चलिए, मिलते हैं, debentures chapter के साथ त्यारी करेंगे, तो मेरे प्यारे बच्चों, अपना ध्यान रखिए, और वेट कीजी अगली वीडियो का, जहां हम शुरू करेंगे, debentures chapter, so bye bye, take care, God bless you all, yo,